दर्शको नमस्कार खास मुलाकात इस कारेक्टर में आप सबी का स्वागत हैं मैं हूँ आपका होस्त संजय निरे दर्शको आज इंबिसित के स्टूडियो में एक ऐसी परसनलेटी आई है जिन्होंने 4045 किलो मिटर का पूरे भारत वर्ष और कई प्रांतों को राज्यों को उन्होंने भ्रह्मन करके वे आज यहां पर आये हुए है ऐसी जो परसनलेटी समय में हमां साथ में इंबिसित के खा इसे कुछ कर गुज़रने की ख़ाहिश होती है यकिनन वे काम्याब होते है پैदल चलना एक बड़ी आसान बात है लेकिन जब सही मायने में कई हजारों किलो मिटर तक जब हम पैदल चलते है तो भी एक टेड़ी खिर साबित होती है पैदल चलना और वो भी हजारों किलो मिटर क्या तकलिफे आये होगी कैसे रहा उनका उनको ये तमाम बाते हमाँ आज के हमारे मेमान अतुल चोकसे साथ से जरूर जानना चाहेंगे लेकिन दर्शे को खास मलाकात ये कारेकरम के हमारी ये परंपराह होती है कि आयवे मेमानों का हम परिचे करवाते हैं तो दर्शे को सबसे बने में आपको आज के हमारे मेमान अतुल चोकसे साब के बारे में मैं बता देना चाहता हूँ कि अतुल जी इनका जो रहना है वे चंदन नगर दक्षिनाखपूर के अंतर करताने वाले चंदन नगर मेडिकल लिवासी अंतर राष्ट्रिय अल्ट्रा मेराथॉन धावक अतुल कुमार चोकसे आज यहां पर आई हुए है जिनोंने 180 किलो के लगेच के साथ बहुत बड़ी बात होती है और हर किसी को जो डिप्रेशन में आता है उन्हें डिप्रेशन से मुक्तकर खुशा से जीने के लिए लोगों को जागरू आप अतुचोकसे साब आपने किया है दर्शु को इतने नहीं तो सर आपने चाहिए उतराखंड हो उतरप्रदेश हो बिहार हो जारखंड हो या हो वेस्ट बंगाल आधी राजो में भी आप पैदल चलकर जन्जागरूती करते हुए आप नापूर पहुंचे है ये सबसे हमारे लिए सभागी की बात है इतने नहीं तो अतुल कुमार जी आपने सिविल लाइंस्तीत रामगीरी परिसर से पढ़ेगा इंडिया तो बढ़े अगर मेडिकल लिवासी अंतर रष्ट्रिय अल्ट्रा मेराथॉन धावक अतुल कुमार चोकसे जी ये इनका परिछे था तो दर्शो का हम सीधा रूप करते हैं उनके पास और उनसे ये जानना चाहेंगे आज के हमारे खास मुलाकाति इस प्रोग्राम के माध्यम से के अल् और धन्यवाद करता हूँ और अतुल चोकसे साब ये रहा मेरा पहला सवा अतुल जी ये रहा मेरा पहला सवा चोकसे साब ये बता है कि सर आपको पूरे भारत के राज्यों में जाने की जो प्रेरना है कोई भी काम करने के लिए एक प्रेरना मिलती है तो मेरा सवाल ये था चोकसे जी कि पूरे भारत के राज्यों में जिस प्रकार से आप गए ये जाने की प्रेणा कैसे मिली और पैदल चलने का जुनूर लोग तो ट्रेवल और भी इससे करते लिए कि पैदल चलने का जुनूर आपके मंद में कब आया क्या कहता जो कि आप सर, जैसे मैं एक एथलेट हूँ, हमारा गेम अल्ट्रा मेराथोन क्यालाता है, अल्ट्रा मेराथोन एक ऐसी दोड होती है, जिसमें पचास किलो मेटर की उपर दोड़ना पड़ता है, तो उसमें मैंने कई राष्टी अंतराष्टी इवेंट्स करें, फिर उसके बाद मैंने ये चीज जाना कि स्पोर्ट से एक बहुत अच्छा माध्यम होता है, समाच को मैसीज देने का, तो कुछ छोटे इवेंट्स करें, जैसे पड़े का इंडिया, बड़े का इंडिया, जिसमें मैंने नाकपूर महराष्ट से पच्मुणी मध्यप्रजिस तक दोड़ लगाई इसके अलाबा कच के रिगिस्तानों में दोड़ लगाई, तो ऐसे ही कई संस्कृतियों को, सब्विताओं को एक्स्प्लोर करने के लिए मैंने इस स्पोर्ट का सहारा लिया, जब आप पैदल कोई चीज की यात्रा करते हैं, आप उसको बारिकी से उस छेतर को, उस परिवे किलमेटर दोड़ने के बात करें, तो हम लोग यकिन ना भुकुर करते हैं, दोड़ते नहीं है, खास दोर पे जिनका शुगर बड़ा हो होता है, उनके लिए तो ये संजिवनी बुटी का काम करती है, दवाई कितना असर करती है, ये तो पता नहीं, लेकिन जिने शुगर ह नहीं है, जिसे उनका मोटापा बढ़ता है, और कई बीमारिया उन्हें घेर लेती है, पैदल चलना अपने आपने बहुत बड़ी बात है, और पैदल चलने का जिनूल कैसे उनमें पैदा हुआ है, इस बारे में, आज कैमरे में मना अतुल चोकसी साब ने काप इच्छी ज है, आपका इस दर्मान का अनुगों कैसे है, क्योंकि भारत का प्रतिनीद्वित करना एक बहुत बड़ा अचीमेंट होता है, क्या कहना चोग्या? सर, यह जो मेराथोन होती है, साहरा रिगिस्तान की, इसका नाम है MDS, मेराथोन डिसेबल, यह फ्रेंच शब्द है, इसका मीनिंग होता है, रेट की दोड़, यह दोड़ पूरे प्रिथवी में, पूरे अर्थ की सबसे टफेस्ट अल्टर मेराथोन माली जाती है, इसके प भारत ने कभी रिप्रेजेंट नहीं किया, तो मैंने प्लान किया कि हम हमारे भारत का तिरंगा उस मरू भूनी में भी लहराना चाहिए, यही उद्देश को लेकर मैं साहरा रिगिस्तान की अल्टरा मेराथोन में हिस्सा लिया, और यह मेराथोन जो थी incredible रही है, और वो द 37 किलो का लगेज मेरी पीट पे लगा हुआ है, सैकडो दूफानों का सामना कर रहा हूँ, रैटल स्नीक, बिच्छों का सामना कर रहा हूँ, तो बहुत incredible जर्नी रही, और इस temperature के लिए इंडिया से मैंने बहुत सारा खाना लेके गया था, जो गुजरात में हम लोग सारा खाना सड़ गया, और कुछ खाना मैंने इंगलेंड से बुलाया था, जो अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में ले जाते हैं, तो उन खाने के बदूलत में उस जर्नी में सर्वाइब कर पाया, बिल्कुल रेत पे चलना बहुत ही, और वह भी तप्ती रेत में, जहां र रोटी बना के अगर डाल दे, तो या पपर डाल दे तो वह से के बाहर निकलती है, ऐसे में पैदर चलना एक टेड़ी खीर साबित होती है, मगर जैसे कि मैंने कारकें के शुरुवात में भी का दर्शुकों, कि जिनमें एक जुनून होता है, कुछ करनी की बात होती है, जो कुछ मुकाम को हासिल करना चाते है, और कठिनेयों का जो सामना करता है, यकिनन भगवान का आशिरवात भी उनिक की पीछे रहता है, कर भला तो हो भला, और आगे-आगे बढ़ते-बढ़ते, आज अतुलकुमार चोकसी जीने 4045 किलोमिटर का सपर किया है, बहुत-बहुत बड़ी बात है, हमें तो हमारे ये शहर के नौजवान, जो है अतुलकुमार चोकसे, इनके बारे में काफी फकर है, सर, जहां सांप बिच्चु के बात है निकली, मेरा सवाल ये भी था, मैराथान के दवरान तो कई ऐसे जहरीले सांप और बिच्चु, जो उनका भी आपक के मुझे कैसे निकले ते आप, सर, मैं वो सहरा रहिकिस्तान की मेरत हौन थी, उसमें रात की करीब दो बजे थे, मैं रहिकिस्तान को पार कर रहा था, अपना हैट लेंप लगा कर, अचानक वहां पे रहिकिस्तानों की ऐखासेद या होती है कि कब अपना रुक बदल दे, क अपना क्लाइमेट बदल दे कुछ कह नहीं सकते हैं, रात में माइनस टेंपरेचर चल रहा था और अचानक रेत के बड़े-बड़े बमंडर आ गया, तो उन रेत के बमंडर के कारण मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा था, मेरे आंखों में रेत भुस रही थी, तो उसी द गहंटे बाद 2-5 घंटे हो चुकी थे, फिर जब मैं देखा तो मेरे उपर बहुत सारा बजन सा लग रहा था, फिर मैंने अपना बैक खोला, रेत को हटा के निकल रहा था, ऐसा लग रहा था, मैं अपनी जिंदा कबर में से बहार निकल रहा हूँ, एक-एक फिट मेरे उस जर्णी को करना पड़ता था, और दूसरी रेटल्स में कितना खतरना अजीव होता है, कि आपको डस दे तो एक घंटे के अंदर आपको इलाज नहीं होता, तो तुरंट मर जाओगे, सो एंटी वेनन पंप अगेरा हम साथ में केरी करते थे, सांप ने काटा तो बैग में आके बैट गए थे, मानो जैसी मौत इनके सर पे मंडरा रहती, समय आया था, मगर काल आया था, मगर समय नहीं आया था, समय इनका बलवान था, क्योंकि ये अपने देश को एक अच्छा प्रतिनिजित्व करने के लिए गए थे, अपने देश का परचम लहराने के ले गए थे, घर से एक खाली हाथ निकले थे, मातर इनके अंदर एक जोश था, पैशन था, जिनून था, जिसके चलते इन्होंने ये तप्तिरेगिस्तान में भी एक आसानी से चलके गया है, कापी कश्ट है, सर क्या उस दर्मियान आपके हाथ-पाउं को छाले वाले आये में उस जणि में- या आपको शीजहों या जो पहनें पहूं में. पहाँ में पहोंते थे क्षेक्थाय के पाउं में- जाती थे? मैं बिल खून से लग्पत बह रह रहते हूं और मेरा भी हुआ था पर मेरा उतना ज्यादा डैमेज नहीं हुआ था क्योंकि मैं आपको बता कि इस जर्णी के लिए इस इवेंट के लिए मैं मई के महने में कनहान नदी में जाकर प्रैक्टिस करता था दुफएर में जाकर नंगे-पाउं रेथ में दौरता था क्योंकि अपने दर रेतीला रेगिस्तान तो है नहीं तो रेथ कहां मिलेगी तो मैं कांटी के पास कनहान बहुत स्ट्रॉंग हो गया था उसका फाइदा में को उस जर्णी में मिला था जी बिल्कुल बहुत ही हाड़ वर्कर थे सर जैसे इन्होंने कहा कि मैं जब रिगिस्तान के रेत पे जब चलना चाहा तो उसके लिए मुझे अनगो की जरूरती मेरे पाउं को मेरे मन को मजबू कि अपने पाउं को इतने ही मजबूत किया कि रिगिस्तान की रेत भी इनके पाउं को कुछ न कर पाई क्योंकि इनके होसले बुलन थे सर जहां तापान के बात हती है आज शहर में 45, 44 डिग्री का जब तापान होता है लोग एसी, डिजर, कुलर, कई प्रकार के लोग अपन उपकरन लगाते हैं कि ठंडी हवाएं आना चाहिए, मगर जो रिगिस्तान में 50 से 55 डिग्री के तापान में चली की कलपना भर से इनसान घवराने लगता है, लेकिन आपने सहारा रिगिस्तान में तिरंगा फरानिका जो सासिक निरने लिया था और आपने वो करके भी कुटती है, पर जब मेरे पास जो तिरंगा था जो मेरे बैग में लगा हुआ था, जब में देखता था, आर्कमेटिक एक जोश आ जाता था, नहीं, ये मैं नहीं दोड रहा हूं, मेरा देश दोड रहा है, तो मेरा देश जुकना ने चाहिए, वो में बार बार जोश भर पर मुझे वो जब तिरंगा देखता था नहीं नहीं यहां मैं थोड़ी दोड़ रहा हूं मेरा पूरा देश दोड़ रहा है उनको में निराशनी करूगा इसलिए मैं कंटीरियों डटा रहा हूं जब सुना हमने अतु चोकसे साफ की जो के अल्ट्रामेरा तक धावग है जो अपने वन वो बता रहे हमारे तो रोंगटे खड़े हो गए क्योंकि तिरंगा के सामने में एक उसका जो स्वाविभान है वो एक अभिमान है और देश के प्रती जो कुछ करने का जो चाहत है जो म लिगिस्तान लो जब पानी पीनी की बात आती थी तो पानी भी आप बचा बचा के पीते थे मगर पानी भलाई कम हो लेकिन आपके सामने में जो टार्गेट था और जो आपके साथ जो ताकल बनी थी वो था आपका तिरंगा हम सब लोगों का हमारे पुरे भारतवासियों क अमाने देश का जो तीरंगा था उससे कही आपको प्रेड़ना मिली और तब कई जाकर आपने खुद को उस प्रकार से ढाला याने दर्शोगो इसे एक बात साब जाहिर होती है कि देश के बॉर्डर पे जो सैनिक जो लड़ते हैं वो अपने परिवार को छोड़ के आते हैं अपना सब जो सुख़जीवने उसको अलग साइड में रखते हैं क्योंकि उनको देश को आज़ात करना होता है देश के सिमा पर डट कर दुश्मर का सामना करना पड़ता है और उनके पास एक ही ताकद होती है और वो ताकद होती है हमारा तीरंगा जेंडा और तमाम देश देशवासियों की दुआएं और प्यार उनके साथ होता है जो ठीक अतुल चोकसे साथ में उस समय में पूरे देशवासियों की दुआएं थी बगवाल के असिंक रुपा थी और कुछ करने की चाहत इनका जोश इनका पैशन इनको आगे तक ले गई है सब वो एक रिगिस् है हिमाले है बर्व की वादिया है समुद्र है तो मैं आप लोगों को अपने एक अनुहोष शेर करने चाहूंगा दो हजार बीस एक तीस दिसंबर को इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर जीरो लाइन नाडवेट कच से दौरते हुए मैंने पूरे थार रिगिस्तान को पार कर है और इस जर्नी का मैं अनुभव बता हूं तो मेरे साथ एक स्पेशल तरह की मैंने ट्वाडी बनाई थी जिसमें एक सो साट एक सो साट किलो का वजन था और बीस से तीस लिटर पानी रहता था पंदरा से बीस दिनों का राशन रहता था टैंट आग जलानी का समान रस्ते लाइन से अपनी जर्नी प्रारम किया और बहुत अनुभव था कि जितना दूर अभी आपका कैमरा रखा हूं इतनी दूर मेरे सामने पाकिस्तान था और मैं वहां पर खड़ा हूँ और वहां से अपनी पूरी जर्नी चालू किया और एक डर भी था कि मैं उनकी फाइरिंग जक्मी हो गए थे और कई बार हम लोगो किस्सा सुनते हैं या महावरा देते हैं जले पे नमक छड़तना वो किस्सा में उस जर्नी मेरे साथ तई हुआ जब मैं मेरे पैर जक्मी हो गए हैं और मैं एक डजर्ट को पार कर रहा हूं एक डलदल में मेरा पैर डूग किया और पूरी नमक की दलदल थी और मेरे पूरे घाओं में पूरे नमक गुज गए तो एक बहुत दर्द भरा अनुगोल ही का सामना किया और दूसरी बात जब मेरे रात में डजर्ट में कैम्प लगाता हूं तो मैं जब खाना पकाता था मैं नॉर्मली खिचिडी बनाता हूं ड दूडी बादी परंपरा जाती बाद को झेला दुनिया के टॉप टैन भूतिया जगों में रहा जहां दस हजार खंडर और कोई नहीं फिर उसके अलावा नुक्लियर साइट को नजदीक से क्रॉस किया लेला मजुनू की दरगा को एक्स्प्लोर किया साइबेरियन पक्छी जो पूरे साइबेरिया हिमाले को पार करके इंडिया आते उन से मिलने का मोका मिला ऐसे ही बहुत सारे अनुभवर है तो वो जर्नी भी बहुत इंक्रेटबल थी उसकी दूरी थी 1551 किलोमीटर 52 डेस में डजर्ट में रहा जिलकुर ये थार का जो अनुभवर इंका काफी रुमाँच कारी रहा है और जैसे कि सर मेरा एक सवाल यही था कि जब आप बॉर्डर पे जब खड़े थे कितना फक्र महसुस कर रहे थे कि हाथ में तीरंगा जेंडर बगल में फूल पाकिस्तान का मतलब बॉर्डर शुरू होता है वे से निब आपको घूर रहे होंगे कि यह कहाँ दुष्वन का हमारा उनके लिए थे क्लेन वहारत के थेंडस्तान का जेंडायों फशलेदा यह को आके खड़ा हो गया यह आप उस दौरान ज गारे पे ह 우리가 फेस्टाना के उद्धेश्वन कर लार किसे कि कि किः तो उस रेंज के जो कमांडिंग ऑफिसर थे उन्होंने मुझे पर्मिशन दिया एक पास बना के दिया और हमारे बीएसेप की टोली के साथ मुझे जीरो लाइन पर ले जाया गया मैं जब उस जगे में पहुच् pigs विश्वास नहीं हो रहा था यह तार के इस तरह बीडिया बढकर आपा बाठ कर दिया ग्री पर वह लूकरता अच्छा दोचक्रेस मुखा आरे ला पक्ची उपर से उड़ रहे हैं, उनकी ने तो कोई बॉर्डर ली है, सिर्फ हम इंसानों ने ही अपना-पना दायरा रखा, तो एक ये साइकोलोजी को में जहल रहा था, और दूसरी अब ये प्रॉब्लम थी, कि मुझे वहां के कमांडिंग आफिसर ने एक टाइम के लिए उसी टाइम डिमिटर मुझे बात भी साना था, तो मुझे सामने उन्होंने बताया था है कि जो वो सेनिक है, उनकी पैट्रोली पार्टी घूम रही है पाकिस्तान वालों की, तो आपको उनकी फाइरिंग रेस से जल्दी से जल्दी दूर निकल लाए, जब आप नहीं निक पीचे में जो वीजो चल रहे हैं, उसमें आप साथ तोर पर देख सकते हैं कि कैसे किसे इनका सपर रहा है, और कहां काईए कि इसमें पाकिस्तान का वो बाडर भी नजर आ रहा है, लैला मुझन के मजार भी नजर आ रही है, तमाम वीजो साब के पीचे में चल रहे हैं, औ अतुर कुमार चोक से ये हमारे नापूर के दक्षिनापूर के अंतरगत आने वाले चंदन नगर मेडिकल के ये निवासी है जो उन्हेंने बखुर के और बहुत ही अच्छा काम किया है देश का गवरो इन्होंने बढ़ाया है और ये गरीमा को बरकरार रखने का काम भी ये क जैसा इन्होंने अपने अनुबवाइं में बता है कि ये कई राज्यों में गए उस जहां पर वे गए थे वहां पर जाती प्रथा आज भी कायम है कौन से जात काय ये भी पूछा गया है तो ये आज भी जो है रुडी परंपराई हैं आज भी कायम है सर वह इस वाक्या बत कि गाउं मिलते हैं देजर्ट में भी छोटे छोटे रहते हैं और दूसरा हमार बॉर्डर नजिक होने के कारण वहां पर डेवलप्मेंट सरकार उतनी करती नहीं है और दूसरी बात वहां एजूकेशन भी बहुत पिछड़ा है तो उसका असर ये होता है कि आज भी वहां रूडिवादी परंपरा है जाती बहुत है जब मैं एक डजर्ट को पार किया और वहीं पर लूनी नदी भी थी लूनी नदी को क्रॉस किया लूनी नदी एक मातर थार्रेगिस्तान की नदी है वहीं से निकलती है और वहीं पर मिठ जाती है जब मैंने वह नदी को पार किय मैं भाट की नाम के गाउं में पहुचा और मैं भूक प्यास से लगपत था, मेरे पैर पूरे जखनी थे, तो मैं पहुचा, तो सबसे पहले मेरे से लोगों ने एक शब्द पुझा, कोनो जात, तुम्हारी जात क्या है, तो मुझे बड़ा पटा लगा, ये जात क्यों तो मैं ने सौ किलो मुटर दूरी तय भी नहीं करी होंगे, करीब सौ देड़ सो बार लोगों ने पूछ दिया, तुम्हारी जात क्या है, फिर मैं को बार बार वो कबीर का दोहा था, जात मा पूछो सादू की, पूछ लीजियो, ग्यान, मोल करो तलवार का, पढ़ी तो फिर मैं को बाद में पता चला, कि आज भी यहां पे जो सब्पिता है, संस्कृति है, गाओं है, जात के अधार पे बटे हो है, मेगवालों के गाओं, राणाओं के गाओं, पुरोहतों के गाओं, कई बार में उनको ताने मारता था, इंसानों का गाओं कहा है, तो मैं देखने में आया होगा, कि जहां तिरंगा आपके साथ मैं था, भले ही लोग जाँ पुछे, लेकिन जब तिरंगा देखने के बाद, उनका भी दिल कही न कहीं, मतलब देश्क के तरफ देखते हुए, वह बात भी उनके दिल से नहीं निकलते हूँगा, या आपको सवयोग लोग आते थे जब मेरे से बात करते थे तो अपने दिलों में और अपने घरों में भी जगे देते थे, तो ये तिरंगा ही है जो सारी सब्षोटाओं को जोड के रखा है, हम विविभिणनेताओं में भी एक है, बिल्कुर। बहुत अच्छे जान करें आपने देए कि विविन्यताओं में भी एक है और यही हमारा देश है भारत देश जो सभी जाती धर्मपंतों को जोड के रखता है सभी भाशाओं का सम्मान करता है सभी मजब का सम्मान भी इसी देश में होता है इसलिए भारत देश अन्य देशों अब तक के किया है लेकिन अब तक के आप ने कौन-कौन सी ऐसी मेरा थन थी जिसमें बढ़ चड़कर हिस्सा लिया है अगर सिल्सिलिवार अगर पताना चाओ तो क्या जान करें दूर्यामार दर्श्टो को अब जैसे हम सब को मालूम है कि जैसे हम सिटिंग प्रोफेशन में आते हैं ओवरवेट हो जाते क्योंकि हम कोई वर्काउट नहीं करते तो मेरा ओवरवेट हो गया था मैंने अपनी वेट को कम करने के लिए दौरना चालो किया और दौरते पता नहीं लगा कि मैं 10 किलोमेटर 11 किलोमेटर 42 किलोमेटर दौरने लगा उस टाइम नागपूर में पहली पूर्षखर हुए ती जो याशumphन्ति स्टेडियम में उसमें पारटिस्पेट किया फिर उसके बाद में मैराथों से स्टुड़ूसब वा की मैराथों क्या है और वो कहां कहां और होती है तो मैंने जब 2016 में देखा कि वो कौन योध्या है जो इसमें हिस्सा लेते हैं, फिर मैंने उसके बाद एक साल पूरी ट्रेनिंग करी नापपूर में, फिर उसके बाद 2017 मैंने लद्दाप मैराथान में हिस्सा लिया और दो मेडल भारत के लिए उसमें, उसमें पूरी दुनि 161 किलो मेटर 33 गंटे में पार किया और वो भी दुनिया की एक ऐसी मेराथान है, जिसमें विदाउट रूट में, उसमें सिप सेटलेट से दोड़ना पड़ता है, तो मैं 33 गंटे तक पूरे डजर्ट में दोड़ा, नॉन स्टॉप, फिर उसके बाद सहारा रिगिस्तान 2018 म पचमडी, ऐसे फिर बैंगलोर के में जंगलों में दोड़ा, और जो अब तक का सबसे बड़ी मेराथान रही है, तो वो मेरी दो मेराथान गिनी जाती है, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड में है, एक तो थार रिगिस्तान की, गुजरात, राजिस्तान, अरियाना, पंजाब को क् पहले किया, हिमाले उत्राखंड से दोड़ते हुए, पूरे उत्तर प्रदेश, बिहार, जारखंड और बंगाल को पार करते हो, बंगाल की खड़ी में, यह मेरी इंक्रेटवल जर्नी रही, जो आज तक साहत किसी ने दुनिया में नहीं किया, और मुझे स्वभाग की मिला कि मैं इन अचीवमेंट्स को कर पाया, बिल्कुल यह तो एक वर्ल्ड रेकॉर्ड़ी हो चुका है इनके लिए तो, और अतुल कुमार चोकसी जी ने जिस जैसे कि बताया कि कितनी कठेना है का उन्हें सामना करना पड़ा, जब हमने आप से इन से पूचा, कि सर आपने अब सवल आपसे ये भी था, कि अब तक आपको तकरीबन 81 राष्ट्रिय और 35 अंतर राष्ट्रिय और पूरोजकारों से नवाजा गया है, क्या सरकार से आपको कोई स्पोर्ट्स कोटे से नोक्री या आर्थिक मदद की जाती है, या करने वाले है, क्या है, क्या आपको जानकर ये स्पोर्ट्स आज भी हमारे भारत में इंट्रिड्यूस नहीं हुआ है, तो सरकार को मैंने अपनी इन जर्नी के बारे में मैसिज दिया था, तो उनका रिप्लाय आया है कि ये स्पोर्ट्स हमारे CR और जो GR होता है उनकी उसमें नहीं है, तो इस दुर्भाग के कारण मु में परसनल मुलाकात करी, उनने आफसाशन तो दिये हैं कि हम आपके लिए करते हैं पर अभी तक नहीं हुआ, पर मैं भारत के सामान ये जन्म आनुस का शुक्रिया अदा करता हूं, कि जब भी मैं कोई इवेंट करता हूं, तो उन लोगों के सहयोग से में ये जिसने 4045 किलो मीटर का पूरा मेराथान बर्चट कर हिसा लिया है, देश का परचम लगा है, देश के लिए वो आदमी लड़ा है, अगर आप चाहते हो, और होने चाहिए, ये सरकार का भी अपना एक दाइत्व है, कि ऐसे देश के हमारे जो हीरे होते हैं, उनके लिए उनक हजारों अतुल चोग से निर्मान होंगे, और हर किसी को सरकार ने नोकरी देना उतने ही जरूरी है, क्योंकि अच्छे लोगों को यदि नोकरी आप दोंगे, और स्पोर्ट स्कोटे से अगर आप देना चाहो, तो जरूर दे सकते हैं, क्योंकि इन्हेंने काफी मेल भी किया है, और अतुल कुमार ची, हम जरूर क्या है, जो केंद्रे मिनिस्टर है, या सेंटर के जो बड़े-बड़े जो अजिकारी है, जो वहां के सेक्रेर प्रधान सची जो है, या मंत्री है, हो सके, तो हम प्राइम मिनिस्टर से भी इस वीशे में हमारे चानल के मात्री से जरू बात रखेंगे कि अतुर कुमार चोकसी जिनी भी काफी कोशिशी की है आपका भी काम है कि इनने जल से जल रोजगार मुह ही लिया करवाए या कई भी बहुत जो होते हैं उन्होंने भी मदद करना चाहिए सर ये तो आपके बारे में क्योंकि आप फुल फीट हो आपका तंदुरुस्त शरीर है आप काफी मेहनत किये दवड़े है सब है लेकिन सर आज के इस भागदोर बरी जिन्दगी में हर कोई तनवा में दिखता है जी बहुत से लोग जीवन में ना प्रहनायम करते है ना योग हैं अभी देखा था कि भी देड़ दो साल पहले किव्ड का अचानक lockdown हुआ था उस टाइम भी लोग excuse बताते थे कि हम घर में रहके तो कर नहीं सकते तो मैं आपको बताना चाहूंगा मैंने अपने घर के तीन कमरे में 51 किलोमुटर की रणिंग करी थे और उसको बहुत सारे लोगों ने देखा था यह मैंने इसलिए करी थी क्योंकि को एक message दिया था तो आप लोगों को मैं यही कहना चाहूंगा कि आप फिजिकली कोई भी exercise करते हैं योगा करते हैं या running करते हैं या walking करते हैं वह आपको फिजिकली तोर पे strongly करता मेंटली तोर पे भी आपको strong करता है क्योंकि आप जब 2 घंटे तक marathon में डटे रहते हैं तो आपका focus strong होता है mentally बहुत ज़्यादा strong बनते जाएंगे और आज के बच्चों का आप देख रहे हैं कि mobile technology जैसे develop हो रही है वो अपनी life में कहीं न कहीं कमजोर होते जा रहे हैं आज के बच्चे के बात करें तो बच्चपन में वो पैदा होते नहीं उनके चस्में लग जात ही है तो यह सब जो पहले के टाइम में बच्चे गाओं में रहते थे खेल कूद करते थे तो वो physically fit रहते थे तो आज मैं सभी से यह request करूँगा कि आप अपने आपको mentally और physically fit रखना चाहते हैं तो कम से कम घर में 25 से 30 मिनिट आप योगा कर सकते हैं या वाकिंग कर सकते हैं cycling कर सकते हैं और running कर सकते हैं और इससे आप ठकेंगे नहीं बलकि आप दिन भर एक तंजलूस्त और एक चुस्ती बनी रहेगी जी सर तो और मैं युवाओ को यही message देना चाहूंगा life में कितने भी मुस्किल हालात क्यों ना हो अपनी कदर करो तुम से ज़्यादा महत्पू सामना करो आप महत्पून हैं आप से ज़्यादा महत्पून कुछ नहीं है और मैं इन BCN News का बहुत बहुत शुक्रिया आदा करना चाहूंगा संजे सरका इमरान शेक सरका जिन्होंने मेरी बात आप इस चैनल के माध्यम से आप लोग होते अपलाई बहुत बहुत थेंक कुछ करने की चाहत नहीं होती उनकी जियुन में अंदेरसा होता है जैसे कि अतुछोक्से सर में बताया है कि कई बार लोग कुछ करने की चाहत ही नहीं रखते अगर किसमें को बोला कि पैदे चलना है दोड़ना है सुबह व्यायम करना है तो कोन करेगा क्यों करेगा क्या फाइदा होगा यह आलस लोगों में कूट-कूट के भरा हुआ है आलस को दूर करना होगा और सही बात का हाथ चोक से जिने कि यदि हम चलेंगे दवडेंगे या पैदल चलेंगे व्यायम परानाय में योगा करेंगे तो यकीनन सुबह की ताजगी भरी हवा हमारे अंदर तो यकिनन देश भी तंदर तो होगा तो दर्शकुआ आज के हमारे मेमान खास मुलाकत इस कारेक्टरम के लिए अल्टरा मेरात्वन धावक अतुल चोक से साबाय थे जिन्हों ने अच्छा अच्छा अनुबह अपने हमारे साथ साजा किये और बताए कि किस कठीनाययों के रहा पे वे चल के आयो है अतुल जी मेरा जाते जाते आखरी का सवाल ये है सर आज आज आप ते जिस प्रकार से या जो मैरोतर पुरा पर क्या है हजारों किलो मिटर आप दोड़ के है, चारहजर पे, तारीस और उसे भी ज़ादा, और भोईशों में भोईशों में भी आपका कोई और जाने का कई प्लान है क्या, ये मेरा एक सवाल, और दूसरा मेरा सवाल ये है, कि सर उधर से आने के बाद कोई academy खुलने हो क्या है अगर कुछ बच्चे आपके पदचिन्नों पे चलना चाहते हैं तो उन्हें मार्गदर्शन के लिए कोई academy आप या school संस्ता खुलने वाले हो क्या है सर जैसे देखिए अभी हम जो भी इवेंट करते हैं एक समाजिक मुद्दे को लिखके करते हैं जैसे हमने 4040 किलो मिटर की जर्नी करी थी गंगा के उद्गा मुस्तल से गंगा जहां पे विलीन होती है सागर में वहां तक की तो उसका टाइटल था गंगा हो प्रदूशन मुक और व्यक्ति हो डिप्रेशन मुक्ति इस जर्नी में हमने 500 से ज्यादा चौपाल लगा है लोगों को एक मैसीज दिया यह उद्देश को लेकर अभी हम आने वाले 10 दिनों में हमारे लोकल छेतर राम्टिक छेतर में हम एक यातरा पे जा रहे हैं आत्म निरभर गाउं कैसे सके ऐसे उद्देशों को लेकर हम समय समय पर कोई न कोई अपना अभिहान चलाते रहते हैं और रही एकेडमी के बाद हमारी एकेडमी है नापपूर रनर्स अकेडमी जिसमें आप लोग भी जुड़ सकते हैं और हम आपको स्पोर्ट्स में कैसे कदम रखे डाइट कैसे प बहुत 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 धन्यवादा अतुल चोकसे सहाब आज आज आफ हमारे इनवी सिंग के स्टूडिय में खास मुलाकात इस कारेक्रम के लिए हैं काफी अच्छी बाते इन्होंने जान करें दी है तो दर्शुको मैं आफ सभी के और से मैं अतुल चोकसे सहाब जो आज क अब हमारे चैनल में है और जो हमारे दर्शुको के लिए काफी अच्छा समय आज आज आपने दिया जो बाते अच्छी सांजा की उन से इसलिए मैं फिर से एक बार इन्वी सिंग के खास मुलाकात इस कारेक्रम के माध्यां से आपका बहुत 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 शुकर गुजार आप देखतेरिये आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम खास मुलाकात इन्वी सिंग न्यूज नापपूर नमस्कार नमस्कार साथ